नमस्कार, Theultimatecooking में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, होली आने वाली है और होली पर सभी के घरों में बहुत तरह के पकवान बनाए जाते हैं, गुजिया, नमक पारे, मठरियाँ, बहुत तरह की। तो उसी के लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक स्पेशल मसाला मठरी, लेकिन इसे दोस्तों मैं मैदे की जगह आटे से बनाने वाली हूँ। तो चलिए आज हम इस मसाला मठरी की रेसिपी को देख लेते हैं। और पहले मैं उसके लिए बता देती हूँ कि मेन मेन इंग्रेडिएंट्स जो चाहिए, पहले आपको मैं वो दिखा देती हूँ। इसके लिए मैंने लिया है 1 कप गेहूं का आटा, करीब 250 ग्राम, आध 1/4 कप Kasoori methi, 1/4 cup सूखी हुई Kasoori methi, 1/4 cup बेसन और 1/4 कप सूजी, और ये 1/3 कप घी लिया है मैंने, ये मोहन के लिए। मतलब आप अगर दोस्तों घी का मोहन लगाएंगे तो ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता मठरियाँ बनेंगी ये। आप चाहें तो कुकिंग oil ले सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूंगी कि आप घी का ही मोहन लगाएं। और जो बाकी के मसाले मैं इसमें डालूंगी वो आपको मैं साथ के साथ बताते जाऊंगी। तो सबसे पहले मैं घी गर्म कर लूंगी मोहन के लिए, क्योंकि हमें आटे में मोहन लगाने के लिए हमेशा गुनगुना घी डालना चाहिए। मतलब उतना गर्म रहे कि जितना गर्म से हम हाथ से आटे को अच्छे से गूंथ सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैंने एक इस तरह का बड़ा सा बर्तन ले लिया है। इसमें मैं डालूंगी सबसे पहले आटा 1 कप, इसमें ही बेसन, सूजी, Kasoori methi, 1 चम्मच नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, जिन्हें मैं हाथों से थोड़ा क्रश करके डाल दूंगी, क्योंकि अजवाइन को जब हम क्रश करके डालते हैं तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। आधा छोटे चम्मच काली मिर्ची का पाउडर और आधा चम्मच Chat masala. दोस्तों, आप यकीन मानिए ये मठरियाँ इतनी टेस्टी बनती हैं कि आप एक बार इनको बनाएंगे तो आप बार-बार ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए बस अब मैं इसमें डाल दूंगी गर्म किया हुआ घी और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर दूंगी। दोस्तों, जो मठरी का खस्तापन है वो सबसे ज़्यादा मोहन पर ही डिपेंड करता है कि आप आटे में कितने अच्छे से मोहन लगाते हैं, उसी पे मस-, मठरी का पूरा खस्तापन डिपेंड करता है। देखिए, हमने आटे में अच्छे से मोहन को मिक्स कर लिया है। अगर मैं आटे को ऐसे पकड़ रही हूँ तो देखिए इसके लड्डू से बन जा रहे हैं। बस अब हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा गुनगुना पानी डालकर इस आटे को सख्त गूंदना है। देखिए, मैं थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालूंगी। आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिए, इसमें एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिए, उससे आटा गीला होने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। बस थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालिए और इसको बिल्कुल टाइट से गूंथ लीजिए।
देखिए दोस्तों, मैंने इसका एकदम सख्त आटा गूंथ लिया है। बस मैं इसे करीब 15-20 मिनट के लिए थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए छोड़ दूंगी, जिससे हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाए। देखिए करीब 20 मिनट हो गए हैं, हम अपने आटे को चेक कर लेते हैं। बस इसे थोड़ा सा हम 4-5 मिनट और अच्छे से मसल मसल के थोड़ा सा और गूंथ लेंगे, जिससे ये थोड़ा अच्छे से एकदम एक सार जैसा हो जाए। ये देखिए हमने इसे 2-4 मिनट आटे को और वो कर लिया है। अच्छा दोस्तों, ये मठरी का जो आटा है ये बहुत ज़्यादा फाइन नहीं गूंथते हम इसको, ये थोड़ा रफली रहता है क्योंकि हम इसे बहुत कड़ा गूंथते हैं। तो और मठरी की भी जो शेप होती है वो किनारों से एकदम सपाट नहीं होती, वो थोड़ी ऐसी रफ जैसी होती है सरफेस उनकी। तो बस हमें ऐसा ही आटा रखना है। अब हम इसकी छोटी छोटी सी इस तरीके से पेड़ियाँ बना लेंगे। देखिए मैंने सारे आटे से इस तरह की छोटी छोटी पेड़ियाँ बना ली हैं। बस अब हम इन्हें बेलना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं इस तरह से एक पेड़ी को ले रही हूँ, इसे हल्का सा हाथों से ऐसे दबाऊंगी और बहुत हल्का सा, हमें इसे ज़्यादा नहीं बेलना होता, बस इतनी छोटी शेप में। और इस पर फिर मैं फॉक से छेद कर दूंगी दोनों तरफ से, जिससे ये तलते समय फूले ना। देखिए बस इस तरह से बनानी है हमें मठरियाँ का। हमारी मठरियाँ एकदम फाइन शेप में नहीं होती हैं, ये हमेशा मतलब इनके किनारे फटे फटे, उससे ये बहुत खस्ता और वैसे फील होती हैं क्रिस्पी एकदम। तो बस इस तरह से हम अपनी सभी मठरियों को देखिए बना लेंगे। बस हल्का सा दो बेलन मारे इन पर और बढ़ा लें इसको, बस इस तरीके से। ये देखिए बस इस तरीके से आप अपनी सभी मठरियों को बेल लें। देखिए मैंने अपनी सभी मठरियों को इस तरीके से बेल लिया है। दूसरी तरफ मैंने गैस पर दोस्तों oil को गर्म होने के लिए भी रख दिया था इन्हें फ्राई करने के लिए। चलिए हम अपना oil चेक कर लेते हैं। हमारा oil लगभग गर्म हो गया है। इसे चेक करने के लिए मैं इसमें एक छोटा सा पीस डालकर देखूंगी। हाँ, ये जैसे ही तैर के थोड़ा ऊपर आ रहा है, बस हमें इतना ही गर्म तेल चाहिए। और अब हमें गैस को बिल्कुल स्लो कर देना है। बस अब हम इसमें अपने एक एक करके सभी मठरियों को फ्राई होने के लिए डाल देते हैं। दोस्तों आप इन्हें जितना सिम गैस पर बनाएंगे उतने ही खस्ता ये बनेगी। बस आपको इनके सेकने में ही समय लगने वाला है, जितना भी समय लगेगा। बिल्कुल स्लो गैस पर इन्हें आराम आराम से खस्ता होने तक हमें फ्राई करना है। देखिए दोस्तों, इसे करीब 3-4 मिनट तक हमें बिल्कुल टच नहीं करना है oil में जाने के बाद। जब ये थोड़ा हल्का हल्का सेकें तब हम इन्हें आराम आराम से थोड़ा सा अलटने पलटने लगेंगे। एक बैच को सिकने में करीब 10 से 15 मिनट का टाइम जरूर लगता है अच्छी खस्ता मठरी के लिए। तो आप थोड़ा पेशेंस रखें और बस इन्हें आराम आराम से सिकने दें। देखिए दोस्तों, करीब 7-8 मिनट हो गए हैं और हमारी मठरियाँ हल्की हल्की सी ब्राउन होने लगी हैं। हमें और थोड़ा सा इन्हें सेकना है अभी।
बस बीच बीच में आप इन्हें अच्छे से उलटते पलटते रहें, जिससे एक तरफ से ये ज़्यादा डार्क ना हो पाएँ। अच्छे से चारों तरफ से सीकें और खस्ता हो जाएं एकदम। देखिए दोस्तों, जैसे ही आपकी मठरियाँ सीकने वाली होती हैं बिल्कुल, तो ये तेल में जो बबल्स आते हैं ये अपने आप ही ऑटोमेटिक कम हो जाते हैं आने, और आपकी मठनियों मठरियों का सुंदर सा ब्राउन कलर दिखने लगता है। ये देखिए, बस और एक मिनट हमें इन्हें फ्राई करना है और बस फिर मैं इन्हें एक पेपर टॉवल पे निकाल लूँगी। देखिए हमारी मठरियाँ एकदम ब्राउन और खस्ता होकर सिक चुकी हैं। ये देखिए, मैं आपको इन्हें पास से दिखाती हूँ। बस अब इस स्टेज पर हम अपनी सारी मठरियों को निकाल लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से। और बस आप आप इस तरह से अपनी बाकी बची हुई सभी मठरियों को फ्राई कर लीजिए। हमें एक बैच को फ्राई होने में करीब दोस्तों 10 से 12-13 मिनट के करीब हमें लगी हैं। तो बस आपको इन्हें तलने के लिए ही थोड़ा पेशेंस रखना है। ये देखिए दोस्तों, हमारी मसाला मठरी बनकर तैयार है। लग रही है ना एकदम टेस्टी। ये दिखने में जितनी टेस्टी लग रही है, खाने में उतनी ही बहुत ही क्रिस्पी। ये देखिए, मैं आपको उनके एकदम क्रिस्पी मठरियाँ बनी हैं। तो अगर आप इस तरीके से ये मठरियाँ बनाएंगे तो सभी को बहुत पसंद आने वाली हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिए और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ ज़रूर बताइए। धन्यवाद।